नमस्कार भक्तों आपका स्वागत है हमारे चैनल में अगर आपको प्रेम में सफलता नहीं मिल रही है आपको चुपाए करके इसे पा सकते हैं इसके लिए तंत्र मंत्र का सहायदा ली जा सकती है जी हां ऐसे तंत्र अपनाने चाहिए जिससे किसी विव्यक्ति को नुकसान न हो अधिक शक्तिशाली शाबर मंत्र बहुत प्रभावशारी होते हैं क्योंकि ये अपने आप में सिद्ध किये हुए मंत्र होते हैं कुछ ऐसे मंत्र हैं जिनसे आपको मनुवांचित फल मिल जाता है आज आपको बताएंगे कुछ ऐसे ही मंत्र और उपाए जिनके दिखान से देखिए हमारे इस वीडियो को सब्सक्राइब कर लीजे हमारे चैनल को और बेल आइकन को दबा दीजे जिससे कि आपको नए वीडियो के अपडेट सबसे पहले मिलेंगे इस मंत्र को अगर आप विधी पूर्वक करेंगे तो पसंद की जा रही इस्तरी उसे आप उसके बाद उस स्थान पर आसन लगा कर बैठ जाएं उसके बाद आपको यह मंत्र अपने सामने लिखना है और आपको क्या करना है एक डिब्बी में थोड़ा सा नमक लें और उस पर डबब के ऊपर जो है वो धकन लगा रहने दें जी हां आपको जो नमक लेना है आपको स सादा नमक नहीं लेना है आपको सेंधा नमक लेना है इस तरह से आप देख सकते हैं सेंधा नमक का इस्तमाल करना है आपको और उसके बाद आपको उसके उपर डबी के उपर ऐसे इस तरह से धकन को लगा देना है और इसे अब आपको बंद करके किसी सुरक्षित स्थान प जी हां 29 दिनों तक सिर्फ इसे 7 बार अभिमंत्रित करना है जिस समय पहली बार ये तंत्र मंत्र आप करेंगे आप याद रखें एक दिन भी इसे तोड़े नहीं आपको 29 दिन तक ये उपाय करना है मंत्र में आपको ओम नमो भगवते नमहा का मंत्र का जाप करना है और याद महिला का नाम उस महिला का फोटो अपने दिमाग में रखते हुए उसके बारे में ध्यान करते हुए आपको ये मंत्र ये उपाय करना है 29 दिन बाद आपको ये नमक उस मंचाही इस्तरी को किसी भी तरह से उसके खाने में मिला कर खिला देना है वो महिला आपकी तरफ आपके उपर मर मिटेगी, जैसा आप चाहेंगे, वैसा वो करेगी, आपकी दीवानी हो जाएगी, याद रखें, ये मंत्र सच्चे प्यार को पाने के लिए उपयोग किया जा सकता है, किसी भी गलत धारणा के लिए, गलत तरीके के लिए आप इसका उपयोग ना करें, इसका सारे भक्तों ने इसका उपयोग किया और उनके जीवन में इसकी वज़े से खुशियां आई है, तो अगर आप इसे करना चाहते हैं, तो आप कर सकते हैं, या फिर आप हमारे नंबर पर कॉल कर सकते हैं, हम आपके लिए ये उपाय कर देंगे, ऐसे ही दोस्तों, आप हमारे वीडियो को देखते रहिए, धन्यवाद दोस्तों